वेलकम टू चैंप्स। आज हमारी रिटेन क्लास टू है। फर्स्ट डे मैंने स्क्रिप्लिंग बताई थी बीबीश को स्क्रिप्लिंग करने के लिए। आज आप बनाओगे लाइंस। आप आज लाइंस बनाओगे कोई भी नोट्बुक लेके और समिक आपको लाइंस बना सकते हैं यह सबसे पहले हम standing line बनाना से खाते हैं freehand पहले बनाएए कोई बात नहीं थोड़ी तिर्ची होगी थोड़ी इधर उधर होगी कोई बात नहीं तो इसके बार हम इंदे करना है rock veil देखें गूर्ण दिखाते हैं तो मैं आस दमधा ना करना के का सबक्राइब गोख से अपल भाइन करना हो टिखाते हैं यह देखेने किए प्र enorm to dot join करना है standing line बना dot to dot join करना है और एक proper space पर distance पर आप dot दीजिए बेबी से काम जितना neat and clean होगा उने भी एच्छा लगेगा आपको भी एच्छा लगेगा इसलिए थूड़ा सा space रखिए बीच में तो जैसे ये मैंने दिखाया ऐसे equal distance पर आपने dots ले लिए आप बेबी को join कराएंगी तो बेबी इसमें बनाएगा dot to dot ये और इसको ये ऐसे join करेंगे ये तिखें ये ऐसे lines बन रहेंगे ये ऐसे एक line आप drop करके बता दोगे फिर बेबी से बोलोगे आप अपने हाथ में एक pencil लीजे जो भी bebe बीबी को काम कराने बैठ रहे हैं तो उनकी हाथ में एक pencil होने की बेबी को एक pencil लीजेए एक pencil आप खुद पकड़िए और उसे ऐसे बुले यहाँ से join करो बेबी यहाँ से हाँ से ये pencil आपके हाथ में होने चाहिई कि उसी आप कुछ कर ये मत मकर आप हांक से ऐसे ना करके फैंसल से ना करिए ऐसे बढ़ता हैं यह को कि बेपी यहीं डॉल्ट बमर्ट शाइका रहा है और वो ऐसे करें आपको यह lines ऐसी ही lines बनानी है हमें यह देखें बेबीस को ऐसी ही dots दीचे और उन्हें dot to dot जोईं कराके सबसे पहले standing line drop कराके सबसे पहले हाँ standing line से start करते हैं standing line वो proper बनाने लगें फिर next class में हम आपको बताते हैं आज की class इतनी है आप पहले three hand बनाने दीजे standing line वो कैसे भी बनाते हैं लंबी छोटी डेजन्ट मैटर फिर उसके बाद आप equal distance पे dots से के उन्हें join कराईए ठीक है मिलते हैं next class में till then bye